हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे चौदहवां वित्त आयोग। चौदहवां वित्त आयोग 2 जनवरी 2013 को गठित किया गया था। इसके अध्यक्ष थे वाई बी रेड्डी और जो भारतीय रिजर्व बैंक के अध्यक्ष भी रहे, गवर्नर भी रहे थे, जबकि सदस्यों में शामिल थे प्रोफेसर अभिजीत सेन, सुश्री सुषमा नाथ, डॉक्टर सुदीप्तो मंडले। उनकी अनुशंसा से 2015-20 की अवधि के दौरान इसे लागू होनी थी और 31 अक्टूबर 2014 तक इसे अपनी रिपोर्ट सौंपनी थी। आयोग के विचारार्थ विषय निम्नलिखित सौंपी गई थी। पहला था, इसके अंतर्गत जो विषय थी वो थी कर हस्तांतरण एवं अनुदान संबंधी विषय, कुल प्राप्तियों का केंद्र तथा राज्यों के बीच बंटवारा तथा राज्यों के बीच उनके अपने हिस्से की प्राप्तियों का आवंटन, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से राज्यों के राजस्व की अनुदान सहायता तथा संविधान की अनुच्छेद 275 के अनुसार जरूरतमंद राज्यों के को उनके राजस्व के माध्यम से अनुदान सहायता शासित करने वाले सिद्धांत का निरूपण, राज्यों को वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के लिए संसाधन की पूर्ति के लिए राज्यों के इंसोलिडेटेड फंड को बढ़ाने के उपाय करना, केंद्र एवं राज्यों के वित्त घाटे एवं ऋण स्तरों की समीक्षा करना तथा एक स्थिर धारणीय राजकोषीय वातावरण का निर्माण करने के उपाय बनाना जो कि समत्व वृद्धि की संगति में से साथ ही पहले से लागू एफ आर बी एम में संशोधन सुझाना। आयोग से कहा गया कि राज्यों के लिए एफ आर बी एम में वर्णित जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए प्रोत्साहन एवं हतोत्साहन पर विचार करें एवं सिफारिश दें। आयोग के आयोग से ये भी अपेक्षा की जाती है कोई निम्नलिखित पर विचार करें। पहला, केंद्र सरकार के संसाधन तथा केंद्र सरकार के संसाधनों पर मांग, राज्य सरकार के संसाधन एवं ऐसे संसाधनों पर विभिन्न मदों से मांग जिसमें ऋणग्रस्तता, राज्य संसाधन खातों पर प्राप्तियों एवं खर्च के संतुलन स्थापित करना, बल्कि पूंजी निवेश के लिए अतिरिक्त सृजित कर करना। सभी राज्यों और संघ के राजस्व खाते पर प्राप्ति व्यय को संतुलित करने का न केवल उद्देश्य बल्कि पूंजी निवेश के लिए अधिशेष भी पैदा करना। केंद्र सरकार तथा प्रत्येक राज्य सरकार के करारोपण तथा अतिरिक्त संसाधन जुटाने के प्रयत्न, धारणीय एवं समावेशी वृद्धि के लिए जरूरी सब्सिडी तथा केंद्र एवं राज्यों के बीच सब्सिडी की समान हिस्सेदारी, अनुरक्षण के गैर वैतनिक खंड पर खर्च तथा पूंजीगत शास्तियों की देखरेख, साथ ही प्लान स्कीमों पर गैर वैतनिक अनुरक्षण खर्च को 31 मार्च 2000 पूरा तक, तक पूरा करना, वे तरीके आधार पर पूंजीगत शास्तियों के अनुरक्षण के लिए विशिष्ट राशि अनुशासित की जाती है और ऐसे खर्च का अनुसरण करना। सार्वजनिक उपयोगिता की सेवाओं जैसे कि पीने के पानी, सिंचाई, बिजली, सार्वजनिक परिवहन के वैधानिक प्रावधानों के माध्यम से नीतिगत उतार चढ़ाव की इंसुलेटेड करने का करने की आवश्यकता, सार्वजनिक उपक्रमों को प्रतिस्पर्धा एवं बाजारोन्मुख बनाने की जरूरत, सूचीबद्धता एवं विनिवेश गैर प्राथमिकता प्राप्त उपक्रमों को त्यागना, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी पर्यावरण तथा जलवायु परिवर्तन को धारणीय आर्थिक विकास के साथ संतुलित संतुलित करने की जरूरत तथा केंद्र और राज्यों के बीच वित्त पर प्रस्तावित वस्तु एवं सेवा कर का प्रभाव तथा राजस्व क्षति की स्थिति में क्षतिपूर्ति की प्रक्रिया का निरीक्षण। वर्तमान सार्वजनिक व्यय प्रबंधन प्रणाली की समीक्षा निम्नलिखित के बारे में भी अनुशंसा करना। पहला, बजट निर्धारण एवं लेखा मानक एवं उपयोग। दूसरा, प्राप्तियों एवं खर्च की वर्तमान प्रणाली का वर्गीकरण। अगला, उत्पादन एवं परिणामों के व्ययों को संबद्ध करना। अगला, देश के अंदर और विश्व स्तर पर सर्वोत्तम प्रचलन। अगला, आपदा प्रबंधन की वित्तीय की वर्तमान व्यवस्था की समीक्षा। आपदा प्रबंधन नियम 2015 2005 के प्रावधानों के आलोक में तथा अनुशय अनुशैया में करना। छठवां, इस आधार को इंगित करने के लिए जिस पर यह अपने निष्कर्षों पर पहुँचा है और प्राप्तियों और व्यय का राज्यभर अनुमान उपलब्ध कराए। आयोग से अपेक्षा की जाती है कि 1971 की जनगणना की जन, जन, जनगणना की जनसंख्या आंकड़ों को उन मामलों के आधार बनाए जहां जनसंख्या करों एवं शुल्कों तथा अनुदान सहायता के निर्धारण का एक कगार है। हालाँकि आयोग उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद हुए जना जनसांख्यिकी बदलावों का भी जायजा ले सकता है। वित्त आयोग की सिफारिशें क्या थी? वर्ष 2015 की शुरुआत में वित्त आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी। उस इसने एक और केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व बंटवारे के विषय में दूरगामी परिवर्तनों को सलाह दी है। ये परामर्श 2015 से 20 की अवधि के लिए थे, जिसका केंद्र राज्य संबंधों पर भी प्रभाव पड़ेगा। परामर्शों को सफलतापूर्वक लागू करने से सहकारी संघवाद को बल मिलेगा, जिसमें नई सरकार जो उत्साहपूर्वक आगे बढ़ना चाहती है को कुछ प्रभाव अनुशंसाएँ दी गई जो निम्नवत थी। पहला, इससे करों के केंद्रीय डिविजिबल पूल में राज्यों का हिस्सा बयालीस प्रतिशत से बढ़कर बत्तीस प्रतिशत किया गया, जो कर वितरण में अब तक की सबसे वृद्धि है। इससे पहले के दो, दो वित्त आयोगों में बारहवें वित्त आयोग में तीस थी और बारहवें वित्त आयोग में तीस दशमलव पाँच और तेरहवें वित्त आयोग में बत्तीस प्रतिशत की सिफारिश थी। डिविजिबल पूल के राज्यों के बीच बंटवारे को लेकर एक नया क्षैतिज सूत्र तैयार किया गया। बहिष्कृत घरों तथा उन्हें प्रदान किए गए भारों में भी परिवर्तन किया गया। तेरहवें वित्त आयोग के सापेक्ष चौदह वित्त आयोग में दो नए घरों को अपनाया गया। 2000 की जन जनसंख्या तथा वनाच्छादन तथा राजकोषीय अनुशंसा से संबंधित घर को हटा दिया गया। इन अनुशंसाओं को लागू इन अनुशासकों को लागू करने से देश राजकीय संवाद की ओर तेजी से अग्रसर होगा, जिसमें राज्यों के अधिक वित्तीय सहायता मिलेगी। उदाहरण के लिए नाम मात्र दो जीडीपी वृद्धि तथा कर उछाल के अनुसार तथा 2015-16 के लिए निर्धारित नीतियों के आधार पर यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि राज्यों के अतिरिक्त राजस्व 2014-15 के मुकाबले दो लाख करोड़ रुपए होगी। इसमें से एक बड़ा भाग, एक बड़ा हिस्सा डिविजिबल पूल में राज्यों के हिस्से में परिवर्तन का प्रतिनिधित्व करता है। प्रारंभिक आकलन दर्शाते हैं कि सभी राज्य एक से ट्रांसफ़र से लाभ लाने वाले हैं। हालाँकि जहाँ तक वितरणीय प्रभाव की बात है, वृद्धि की आय जनसंख्या, कुल राज्य घरेलू उत्पाद, वर्तमान बाजार मूल्य पर अथवा राज्यों को अपने कर राजस्व प्राप्ति के आधार पर ही होनी है। इस होनी है। इसके राज्यों के राजस्व पर निम्नलिखित प्रभाव होंगे। पहला, सबसे अधिक लाभ के विशेष दर्जे वाले राज्य होंगे तथा प्रति व्यक्ति के हिसाब से अधिक लाभ से अधिक लाभ में रहेंगे। छत्तीसगढ़ तथा मध्य प्रदेश। स्पष्ट है कि राज्यों की दरों की बढ़ोतरी केंद्र के लिए वहनीय है, लेकिन तभी तक जब तक कि राज्य को केंद्रीय योजना सहायता में कमी की जाए। दूसरे शब्दों में राज्यों को राजस्व एवं व्यय के मामले में अधिक स्वायत्तता होगी। यही यह भी संभव है कि इसका अनुमान लगाया जाए कि वित्त आयोग राज्यों की कुल खर्च क्षमता के बारे में क्या करेगा, जहाँ कुल संवर्धित अतिरिक्त एफएफसी ट्रांसफ़र तथा घटी हुई केंद्रीय सहायता के बीच के अंतर को मोटे तौर पर विशेष दर्जा वाले राज्य की सबसे बड़ी आ, वाले राज्य की सबसे बड़ी ला, सबसे बड़े लाभकारी होंगे। इसके अतिरिक्त वे सामान्य दर्जा वाले राज्य हैं जिन्हें अपने कर राजस्व के 25 प्रतिशत से अधिक प्राप्त होने की उम्मीद है। सीएसए से एफएफसी से ट्रांसफ़र की ओर बढ़ने का एक द्विपार्श्विक लाभ यह है कि कुल अग्रसरता में और सुधार होगा। औसतन कम एनएसडीपी वाले राज्यों को अधिक एनएसडीपी वाले राज्यों की तुलना में अधिक प्राप्ति होगी। ये इस बात का परिणाम है कि ट्रांसफ़र की तुलना में कम प्रगतिशील थे।
सी एस ट्रांसफ़र में सभी से संक्रमणकालीन लागत अपरिहार्य होगी, लेकिन स्थान भ्रंश की संभावना को न्यूनतम किया जाएगा, क्योंकि अतिरिक्त एफएफसी संसाधन उन राज्यों की ओर प्रवाहित होंगे जिनके यहाँ सबसे अधिक वित्तीय योजनाएँ हैं। वित्त आयोग उनकी अनुशंसा के दूरगामी प्रभाव को नीति आयोग की स्थापना के अतिरिक्त सरकार के सहकारी एवं प्रतिस्पर्धा संवाद की अवधारणा एवं दृष्टि की ओर विस्तृत करेंगे। एक और अत्यंत अनिवार्य कार्य होगा सहकारी एवं प्रतिस्पर्धा संवाद के दायरे में नगरों एवं स्थानीय निकायों को ले जाना, जो कि एक बड़ी नीतिगत चुनौती होगी। Thank you.